हलो फ्रेंड्स वेलकम तो चाहत क्रेशन आज की वीडियो में हम यह डिजाइन बनाना सीखेंगे यह eight rows का design है और इसे बनानी के लिए हम two के multiple में फंदे लेंगे इसमें हम फंदे जो है first color के धागे से डालेंगे और first row जो है वो second color के धागे से बनानी स्टाट करेंगे फिर्स्ट कलर के धागे से फंदे डालने के बाद फिर्स्ट रो जो है हम रॉंग साइट से बनानी स्टार्ट करेंगे सेकिंड कलर के धागे से फिर्स्ट रो रॉंग साइट सेकिंड कलर का धागा लेंगे और इससे हम ये सब भी फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे First row wrong side इसमें हम ये सब भी फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे Second color के धाके से ऐसे ही आप इस पूरी रो को complete कर लीजिए Second row एक फंदा सीधा बनाएंगे Next हम यहां पे एक फंदे में से तीन फंदे बना देंगे ऐसे One धागा आगे की तरफ करेंगे Two और यहां से एक बार एक और फंदा बनाएंगे Three अब एक फंदे में से हमने यहां पे तीन फंदे बनाई है इस फंदे को यहां से उतार देंगे Next हम एक फंदा स्लिप करेंगे ऐसे अब एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे वन टू थ्री एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदे में से तीन फंदे बना लेंगे वन टू थ्री एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदे में से हम तीन फंदे बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे ऐसी हम इस्ट्रो को कम्प्लीट करेंगे एक फंदे में से तीन फंदे बना लेंगे एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे ऐसी आप इस पूरी रोग को कम्प्रीट कर लीजिए लास्ट में एक फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट का एक फंदा हम सीधा बना लेंगे धर्ड रोग एक फंदा सीधा बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा यहां से ऐसे स्लिप कर लेंगे नेक्स्ट हम तीन फंदों का एक बनाएंगे इस तरह से तीन फंदे लेंगे और बैक साइड से ये तीन फंदे है और बैक साइड से ये तीन फंदों का एक बना देंगे ऐसे नेक्स्ट एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदों का एक बनाएंगे नेक्स्ट एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदों का एक बना देंगे एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदों का एक बना देंगे ऐसी हम इस पूरी रोग को कम्प्लीट करेंगे एक बनाएंगे एक बनाएंगे एक बनाएंगे बनाएंगे एक बनाएंगे और लास्ट का एक फंदा हम सीधा बनाएंगे फोर्थ रो इसमें हम यह सब भी फंदे सीधा सीधा बना देंगे फोर्थ रो में यह सब भी फंदे हम सीधा सीधा बनाएंगे फोर्थ रो कंप्लीट करने के बाद अब हम इने फोर रोस को एक बार फिर से रपीट करेंगे फिर्स्ट कलर के धागे से फिफ्थ रो फिर्स्ट कलर का धागा यूज करेंगे और इसमें हम यह सब भी फंदे उल्ट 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 बना लेंगे फिफ्थ रो में फिर्स्ट कलर के धागे से सब भी फंदे उल्ट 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 बनाएंगे और इस पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे ऐसे ही आप इस पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे शिक्स थ्रो एक फंद सीधा बनाएंगे नेक्स्ट उम एक फंदे में से तीन फंदे बना लेंगे एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे एक फंदे में से तीन फंदे बना लेंगे एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे ऐसी हम उसे थ्रो को इस से आप कंप्लीट कर लेंगे प्लोड़िय। और लास्ट का एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, सेवन्थ रो, एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट हम तीन फंदो का एक बना देंगे, बैक साइड से ये तीन फंदो का एक बनाएंगे, नेक्स्ट एक फंदा स्लिप करेंगे, और तीन फंदो का एक बना देंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, और तीन फंदो का एक बनाएंगे, एक फंदा स्क्रिप्ट कर लेंगे, तीन फंदो का एक बनाएंगे, बैक साइड से, ऐसे हम इस पूरी रोह को कम्प्लीट करेंगे, इसे आप कम्प्लीट कर लीजिए, एट्थ रोह, इसमें हम ये सब भी फंदा सीधे सीधे बनाएंगे, एट्थ रोह में सब भी फंदा सीधे बनाएंगे, और इस पूरी रोह को कम्प्लीट करेंगे, एट्थ रोह को आप कम्प्लीट कर लीजिए, एट्थ रोह कम्प्लीट करने के बाद हमारा ये टिजाइन कम्प्लीट हो चुका है, इसके बाद आगे हम इनी एट रोह को आगे आगे रपीट करेंगे, थेंक यू,